Dear students, good afternoon. Once again, we are on YouTube for online study and today we will discuss the part 2 for foreign travelers. Uh, जैसे कि हमने पिछले वीडियोज़ में जहांगीर के काल के कुछ यात्री देखे थे, अकबर, जहांगीर और के काल के और कुछ सल्तनत काल और प्राचीन भारत के। आज उसी क्रम में हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं और उसमें पहला यात्री है एडवर्ड टेरी। जहांगीर के काल में काफ़ी यात्री आए थे, उन्हीं में से एडवर्ड टेरी भी एक थे जो सर टॉमस रो के साथ ही आए थे। सर टॉमस रो वही व्यक्ति था जिसने जो है जहांगीर के समय यहाँ पर चहलकदमी की थी और जिस आदमी के साथ वो आया था उस आदमी का नाम भी आपको अच्छी तरीके से पता है, सर टॉमस रो ही थे। एडवर्ड टेरी भारत के सिक्के का बहुत अच्छा वर्णन करता है। भारत को तत्कालीन सिक्कों की श्रृंखला में विश्व का श्रेष्ठ सिक्का बताता है एडवर्ड टेरी। तो बहुत अच्छा हमारा एक तरीके से हमारी कॉलर जो है वो ऊपर होने वाली बात है, हमारे कैप में फेदर लगती है इससे कि हमारा सिक्का तत्कालीन विश्व में सबसे बेहतरीन था। और इसके अलावा उन्होंने एक बात और बताई थी कि भारत की जो कालीन थी वो भी विश्व में नफीस कालीनों में से एक थी। तो भारत की कालीन की बेहतरी और भारत के सिक्कों की बेहतरी का वर्णन करने वाले व्यक्ति का नाम एडवर्ड टेरी था, ठीक है ना। इसके बाद में याद रहे कि एडवर्ड टेरी भी ब्रिटानिया हुकूमत के हैं, अर्थात ब्रिटिश यात्री हैं, इंग्लिश यात्री हैं। इसके बाद में आता है पेलसर्ट। पेलसर्ट वो व्यक्ति है जो डच अर्थात हॉलैंड का है। हॉलैंड बोल दो, नीदरलैंड बोल दो, डच बोल दो, एक ही बात है। इसका एक गुमास्ता था जिसे हम फैक्टर कहते हैं, जिसने बयाना और सरखेज की नील का उल्लेख किया है। ये एक बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ से बनता है। वैसे देखो पैंट शर्ट के नाम से ऐसे आता है ना कि हमने पैंट शर्ट में नील दी है, तो आपको याद भी रह जाएगा ट्रिकी कि हाँ पेलसर्ट, तो ऐसा सा नाम आता है नील। हाँ, तो नील की यात्रा का वर्णन करने वाले यात्री का नाम पेलसर्ट है और इनका देश जो है वो हॉलैंड है, डच है, नीदरलैंड है।
ओके, इसके बाद में अगला यात्री है पियत्रा देला वाले। ये इटालियन था, जहांगीर के समय 1622 में भारत आता है पियत्रा देला वाले, जिसने भारत के सूत, भारत के में जो सती प्रथा थी उसका बहुत अच्छा वर्णन किया है। उन्होंने बताया है कि अकबर के समय सती प्रथा जो है वो ज़बरदस्ती नहीं की जाती थी और अकबर उन सब लोगों का विरोध करते थे जो ज़बरदस्ती महिलाओं को सती करते थे। यानी अकबर के समय सती प्रथा का स्टेटस ये था कि जो महिला सती नहीं होना चाहती है उसको ज़बरदस्ती सती नहीं किया जाएगा। जबकि थोड़ा बाद में, हालाँकि इसने तो नहीं वर्णन किया, लेकिन मैं यहाँ पर रेलेवेंसी में आपको बता देता हूँ, औरंगजेब ने इश्तिहार अर्थात कानून लागू करके एक बात कही थी कि किसी भी तरीके से चाहे इच्छा हो और चाहे अनिच्छा हो, महिला को सती नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये गैर इस्लामिक है। इसलिए औरंगजेब ने सती प्रथा को कानून के द्वारा नष्ट किया था। ये प्रश्न रहता है हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, ध्यान रखना आप, ठीक है ना। हम्म, इसके बाद में आपका अगला है पीटर मुंडी। पीटर मुंडी वो यात्री है जो शाहजहां के समय आता है और ये इटालियन यात्री है जिसके द्वारा शाहजहां के समय दक्षिण में बहुत बड़ा दुर्भिक्ष अर्थात जिसको हम अकाल बोलते हैं, फेमाइन बोलते हैं, अकाल बोलते हैं, वो पड़ा था और उसका डिस्क्रिप्शन जो है पीटर मुंडी ने किया है और ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ये 1630 और 34 के बीच में ये एक भयंकर अकाल पड़ा था शाहजहां के समय और इसका वर्णन जो है वो इस पीटर मुंडी के द्वारा, पीटर मुंडी या कई बार पीटर मंडी भी आता है, तो don't be confuse between these two, बात एक ही रहेगी। हाँ, इसके बाद में बहुत बड़ा प्रश्न आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में रहता है। दो फ्रांसीसी यात्री हैं जो शाहजहां के समय आते हैं। पहला यात्री है ट्रेवरनियर। ट्रेवरनियर शाहजहां के समय छह बार और किसी भी काल में किसी भी शासक के समय सर्वाधिक अर्थात छह बार यात्रा करने वाला एकमात्र यात्री था जिसने ट्रेवल इन इंडिया नामक पुस्तक लिखी थी, जो बेसिकली हीरो का व्यापारी था। डायमंड जो है उनको इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता था। जाहिर सी बात है जिसके पास में जुगाड़ ज़्यादा होगा वही अप डाउन कर सकता है इतना बड़ा, वही बार बार आ सकता है उस समय में, जबकि सत्रहवीं सदी की हम बात कर रहे हैं, जब एरोप्लेन्स वगैरह नहीं होते थे, navigation was the only way to come and it was very costly and it was very embarrassing for a normal person to afford the fare of the ships, you know.
तो ये थोड़ा सा इसमें आप ध्यान रखेंगे। दूसरा जो फ्रेंच यात्री है उसका नाम है बर्नियर। ये Bernier travels in Mughal empire के नाम से एक रचना लिखी है। बर्नियर वो व्यक्ति है जो पहले डॉक्टर था और उसके बाद में जो है उसने शाहजहाँ के पुत्रों के बीच में जो उत्तराधिकार युद्ध हुआ था उसका साक्षात दर्शन भी किया था और इस उत्तराधिकार युद्ध का एक सजीव वर्णन भी इन्होंने किया है और एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना शाहजहाँ के समय घटित हुई जो इस उत्तराधिकार युद्ध के रूप में हुई थी। शाहजहाँ के चार पुत्र थे, दारा शिकोह है, सूजा और मुराद और औरंगजेब। शाहजहाँ जब बीमार पड़ा सोलह सौ सत्तावन के आसपास तो उनके चारों बेटों के बीच में अविश्वास के चलते, खासतौर से औरंगजेब और दारा के बीच में अविश्वास रहा। दारा को फेवर करते थे शाहजहाँ, इसलिए औरंगजेब अपनी सेना लेकर पहुंच गए। उधर से सूजा आ गया और बहादुरपुर, धर्मत, सामूगढ़, खजवा और देवराई नामक पांच युद्ध लड़े गए और इन पांचों युद्धों में अंततः जीत औरंगजेब की हुई और ताजपोशी उन्हें मिली। शाहजहाँ को कैद कर लिया गया, आठ साल तक उन्हें शाहबुर्ज में कैद रखा गया और शाहजहाँ के बाकी पुत्र जो थे उसको औरंगजेब ने या तो कालकलवित कर दिया या फिर उन्हें तड़ीपार कर दिया, सबको मार दिया और शासक बन बैठा। तो इस तरीके से ये जो वर्णन है वो बर्नियर के द्वारा किया गया है। मनुची एक और यात्री आप देख रहे हैं। मनुची वो यात्री है जो इटालियन था, यानी इटली का था, और इसने एक पुस्तक लिखी थी सटोरियो डी मोगोर नामक रचना लिखी। ये प्रारंभ में दारा की सेना के तोपची थे और ये बाद में डॉक्टर हो गए थे, ये भी ध्यान रखना है। एलिमेंट्री लेवल पर ये <clears throat> दारा की सेना में तोपची थे, लेकिन जैसे ही दारा की सेना है वो तो बहादुरगढ़ के युद्ध में हार गई, उसके बाद में सामूगढ़ और खजुआ में फिर हार गई, तो उसके साथ ही दारा का तिलिस्म जो है वो धर्मत और सामूगढ़ में हार गई, तो उसके साथ ही जो है वो दारा का तिलिस्म समाप्त हो गया और अन्य लोगों के समान इटा, इटालियन यात्री मनुची ने भी चिकित्सक का पेशा अपना लिया और अपना जीविकोपार्जन या जीवन बसर यहाँ पे किया।
तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यात्रियों का जो आपका टॉपिक है वो पूरा होता है। थोड़ा याद रखना, दो फ्रेंच यात्री बहुत इंपॉर्टेंट हैं। बर्नियर डॉक्टर थे, उत्तराधिकार युद्ध देखा है। मनुची जो हैं वो स्टोरियो डी मगोर ये रचना ही पूछते हैं। ट्रेवरनियर हीरो के व्यापारी हैं, इसलिए इनको सबसे ज़्यादा बार भारत आने का मौका मिलता है। और ये सिक्स टाइम इंडिया आए हैं तो who was the maximum visitor of in to India तो उसमें ट्रेवरनियर हो जाएगा। पेलसर्ट एक आपको पूछेंगे कि भारत में नील की खेती जो है, और ख़ासतौर से बयाना और सरखेज की नील जो बयाना हमारे राजस्थान में है, भरतपुर में है, सरखेज गुजरात में है, तो यहाँ की उत्कृष्ट नील जो है उसका जो एग्रीकल्चर था उसका वर्णन इन्होंने किया था। एडवर्ड टेरी की हम बात करते हैं तो इन्होंने कालीन और सिक्कों के बारे में बेहतरी से बताया था। विलियम हॉकिंस हैं, वो कंपनी की व्यापारिक इजाज़त लेने सर्वप्रथम आने वाले थे। तो वहीं सर टॉमस रो पहला सफल यात्री था जिसने इजाज़त प्राप्त कर ली थी। और रॉल्फ फिंच से अकबर के काल में भारत आने वाला प्रथम मुगल यात्री था। तो इस तरीके से आपको पूरा यात्री जो है वो कंप्लीट हो गए हैं। धन्यवाद।